नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel digital Gurukul में। आपके लिए फिर से मैं लेके आया हूं gk जीएस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का कलेक्शन। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, सारे एग्जाम के लिए ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पूरे यूट्यूब में इतने अच्छे प्रश्न और इतना अच्छा डिस्कशन आपको कहीं भी नहीं मिलेगा, मैं दावे के साथ कह सकता हूं। देर न करते हुए सेशन की शुरुआत करते हैं। पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, हाल ही में किस देश ने ओपन स्काई संधि से अलग होने की घोषणा की है? बात करेंगे क्या होता है ओपन स्काई संधि और क्यों चर्चे में है, पर पहले बात करते हैं किस देश ने इसमें अलग होने की घोषणा की है। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए यानी अमेरिका। हाल ही में अमेरिका ने ओपन स्काई संधि यानी ओपन स्काईज ट्रीटी से अलग होने की घोषणा की है। ये बहुत चर्चे में रहा है, आइए डिटेल में बात करते हैं। ओपन स्काईज ट्रीटी की 2002 में साइन किया गया था। इसमें कुल 34 देश शामिल है। क्या है ये ओपन स्काईज संधि? इस संधि के अनुसार जितने भी प्रतिभागी देश है यानी ये 34 देश एक दूसरे देश में हवाई निगरानी कर सकते हैं। यानी ओपन स्काई, स्काई का अर्थ होता है कि हवा, हवाई निगरानी कर सकते हैं एक देश दूसरे देश में इस ट्रीटी के अनुसार से। अब इसमें समस्या क्या आई? हाल ही में अमेरिका ने इससे अलग होने की घोषणा कर दी है। कारण उन्होंने बताया कि रूस इस संधि की अवहेलना कर रहा है, इस कारण से अमेरिका इससे अलग होना चाहता है। अब इसमें भारत का क्या रोल रहा है, आपको क्लियर कर दूं कि इस ओपन स्काई संधि का मेंबर भारत नहीं है, बट बता दूं कि भारत का जापान के साथ में ऐसा ही एक संधि है। भारत और जापान के बीच में 2017 में ओपन स्काई समझौता किया गया था। भारत ने राष्ट्रीय नागरिकता उड्डयन नीति 2016 के अंतर्गत इस समझौते को हस्ताक्षर किया था। अब यहाँ पे चर्चे में रहा है कौन? अमेरिका। तो बात कर लेते हैं थोड़ी सी अमेरिका के बारे में। अमेरिका के कैपिटल है वाशिंगटन डीसी। यहाँ के प्रेसिडेंट अभी है डोनाल्ड ट्रंप। एग्जाम में रिसेंटली पूछ लिया गया कि डोनाल्ड ट्रंप कितने नंबर के प्रेसिडेंट है, तो डोनाल्ड ट्रंप 45वें नंबर के प्रेसिडेंट है अमेरिका के। इनकी पार्टी का नाम है रिपब्लिक पार्टी। इनका चुनाव चिन्ह है हाथी। उनकी पत्नी भी चर्चे में रही है। उनकी पत्नी का नाम है मलेनिया ट्रंप। रिसेंटली उनके द्वारा एक बुक लिखा गया। बुक का नाम था the art of her deal, the untold story of Melania Trump. जिस बुक के लेखक कौन थे? मार्क जॉर्डन। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार पूछा गया। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि हिंदी का प्रथम दैनिक समाचार पत्र कौन सा था, यानी डेली न्यूज़पेपर कौन सा था हिंदी का प्रथम? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। करेक्ट आंसर है समाचार सुधा वर्षन। हिंदी का प्रथम दैनिक समाचार पत्र था। बट हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कौन सा था, आइए थोड़ी डिटेल में देखते हैं। आपको बता दूं कि समाचार सुधा वर्षन का प्रकाशन अठारह सौ चौवन में श्याम सुंदर सेन द्वारा किया गया।
इसका प्रकाशन सबसे पहले कलकत्ता, जो कि वर्तमान में कोलकाता है, में किया गया। हिंदी का प्रथम अखबार था उतंड मार्तंड। ध्यान रखिए, हिंदी का प्रथम अखबार था उतंड मार्तंड, बट ये दैनिक समाचार पत्र नहीं था। उदंड मार्तंड को 30 मई 1826 को प्रकाशित किया गया था, जबकि हिंदी का प्रथम समाचार पत्र था समाचार सुधावर्षण, जो कि अठारह सौ चौवन में प्रकाशित किया गया था। अब एक प्रश्न न्यूज़पेपर के संबंध में जो बहुत बार पूछ लिया गया कि भारत में प्रकाशित होने वाला प्रथम समाचार पत्र कौन सा था, तो उत्तर क्या होगा आपका? बंगाल गजट। याद रखिए, द बंगाल गजट भारत में प्रकाशित होने वाला प्रथम समाचार पत्र था, जिसे 29 जनवरी 1780 यानी 1780 में प्रकाशित किया गया था जेम्स अगस्टन हिक्की के द्वारा। ये सारे प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोग नोट्स करते जाइए। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक सेकेंड रुक के आप लाइक कर लीजिए। अगर आप लोगों को लगता है कि ये सारे प्रश्न आपके आने वाले एग्जाम के लिए फायदेमंद है तो लाइक, सपोर्ट और शेयर करना मत भूलिए। एक सेकंड रुकिए और लाइक कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे कि हाल ही में न्यू डेवलपमेंट बैंक के अगले अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया, यानी न्यू प्रेसिडेंट किसको चुना गया न्यू डेवलपमेंट बैंक के। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो सही उत्तर है ऑप्शन ए। हाल ही में मार्कोस ट्राइजो को न्यू डेवलपमेंट बैंक का अगला अध्यक्ष यानी नया प्रेसिडेंट चुना गया। अब न्यू डेवलपमेंट बैंक के अभी प्रेसिडेंट कौन है? अभी प्रेसिडेंट है उसके के बी कामत, और उसके अगले प्रेसिडेंट कौन होंगे? Marcos Troyjo. New development bank का हेडक्वार्टर कहां पे है? चाइना के संघाई में है। थोड़ी सी डिटेल में बात करते हैं न्यू डेवलपमेंट बैंक के बारे में। अब मैंने कहा कि इसके नए प्रेसिडेंट होंगे मार्कोस ट्रायोज, तो मार्कोस ट्रायोज किस देश के हैं? ये ब्राजील से हैं। और आपको बता दूं कि भारत के अनिल किशोर, जो कि ऑप्शन बी में आपको अनिल किशोर दिख रहा है, ये कौन है? तो भारत के हैं अनिल किशोर, ये न्यू डेवलपमेंट बैंक के अगले उपाध्यक्ष और सीआरओ यानी चीफ रिस्क ऑफिसर होंगे। इसके अलावा ऑप्शन में आपको दिख रहा है कि डेरेन ट्रेंग, ये कौन है? Daren Tang world intellectual property organisation के अगले अध्यक्ष होंगे। इसके अलावा ऑप्शन में लास्ट में आपको दिख रहा है कौन? कार्मेन रेनहार्ट। ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट नियुक्तियां हैं, इसलिए मैं रिवाइज करवाता हूं। कार्मेन रेनहार्ट ये वर्ल्ड बैंक के अभी रिसेंटली चीफ इकोनॉमिस्ट बनी है, तो ये सारे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स है वर्ष 2020 के। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि अशोक के अभिलेख किस लिपि में लिखे हुए थे? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी यानी ब्राह्मी लिपि में। अशोक के अभिलेख मेनली जो है ब्राह्मी लिपि में लिखे गए थे। अशोक के अभिलेख कई भाषाओं में मिले बट सबसे ज्यादा ब्राह्मी लिपि में मिले हैं। ब्राह्मी, खरोष्ठी, ग्रीक और अरमाइज ये सारी लिपि है जिनमें मिले हैं अशोक के अभिलेख, बट सबसे ज्यादा अभिलेख जो है वो ब्राह्मी लिपि में मिले हैं, आपको बता दो। इसके अलावा बता दो कि पहली बार इनके अभिलेख को किसने पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप ने 1837 में पढ़ा था। इसके अलावा बता दो कि अशोक के शिलालेख को 1750 में पेंटेटी फेंथेलर ने सबसे पहले पढ़ा था।
भारत में शिलालेख का प्रचलन सर्वप्रथम अशोक के द्वारा किया गया था। अशोक द्वारा कुल 14 शिलालेख और 7 स्तंभ लेख बहुत ही पॉपुलर है। अशोक किसका उत्तराधिकारी था? अशोक बिंदुसार का उत्तराधिकारी था। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, हाल ही में नाइजर में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ध्यान रखिए नाइजर है ना कि नाइजीरिया है। नाइजर में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए यानी पीके नायर। हाल ही में पीके नायर को भारत में नाइजर में भारत का नया राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया। आपको बता दूं कि ये जो नाइजर है कुछ दिनों पहले भी चर्चे में रहा था क्योंकि ये एक अफ्रीकन कंट्री है और कुछ दिनों पहले आठ ऐसे अफ्रीकन कंट्री थे जिन्होंने अपनी करेंसी बदल दी थी। करेंसी बदल कर क्या कर डाली थी? इको कर डाली थी। अब डेफिनेटली आपके मन में प्रश्न आएगा कि सर वो आठ कंट्रीज कौन से कौन से थे, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आठ कंट्री थे Benin, Burkina Faso, Guinea Bissau, Ivory Coast, Mali, Niger, Senegal और टोगो। ये आठ जो कंट्री है अफ्रीकन कंट्री, इन्होंने अपनी करेंसी चेंज करके इको करने की घोषणा की थी। सो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब ये तो क्लियर हो जाता है कि पीके नायर नाइजर में भारत के नए राजदूत होंगे। अब बहुत सारे मेरे दोस्तों ने मुझे कमेंट किया कि सर वर्ष 2020 में जितने भी राजदूत हुए हैं या तो हाई कमिश्नर हुए उनके लिए मुझे अलग से एक वीडियो बना दीजिए। तो मैं एक बार यहाँ रिवाइज करवा देता हूँ, आपको क्लियर हो जाता है, ठीक है, नहीं तो अलग से एक एमसीक्यू बना दूंगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप उस वीडियो को देख लीजिए। आपको हंड्रेड परसेंट वर्ष 2020 के जितने भी इंपॉर्टेंट राजदूत या तो हाई कमिश्नर है क्लियर हो जाएंगे। चलिए फटाफट एक बार कवर करते हैं। नम्रता एस कुमार, ये स्लोवेनिया में भारत के नए राजदूत बनी है। जयदीप मजुमदार, ये ऑस्ट्रिया में भारत के नए राजदूत बने हैं। पीयूष श्रीवास्तव, ये बहरीन में भारतीय राजदूत बने हैं। दीपक मित्तल, ये कतर में भारतीय राजदूत बने हैं। ए अजीत कुमार युगांडा में भारतीय उच्चायुक्त यानी हाई कमिश्नर बने हैं। अभिषेक सिंह, ये वेनेजुएला में भारतीय राजदूत बने हैं। जावेद अशरफ, ये फ्रांस में भारतीय राजदूत बने हैं। ध्यान दीजिए ये सारे अपॉइंटमेंट रिसेंटली हुए हैं इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। संजीव कुमार पांडा, ये टर्की में भारतीय राजदूत बने हैं। तरनजीत सिंह संधू मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये यूएस में भारतीय राजदूत बने हैं। गोपाल बागले, ये श्रीलंका में भारतीय उच्चायुक्त यानी हाई कमिश्नर बने हैं। अजय बसरिया, ये कनाडा में भारतीय उच्चायुक्त बने हैं। विनय मोहन क्वात्रा मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये नेपाल में भारतीय राजदूत बने हैं। और रिसेंटली यानी कल के दिन ही कुमार पी कुमारन, ये सिंगापुर में भारत के अगले हाई कमिश्नर यानी उच्चायुक्त नियुक्त किए गए हैं। तो ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसका एमसीक्यू का सेशन आपको जल्दी मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप एक बार रिवाइज कर लीजिए, एक भी प्रश्न बाहर नहीं जाएंगे। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, अलबरूनी किसके शासनकाल में भारत आया था?
तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी यानी मोहम्मद गजनबी। अलबरूनी मोहम्मद गजनबी के शासनकाल में भारत आया था। आपको बता दूं कि मोहम्मद गजनबी ने जब भारत पर आक्रमण किया था तो उसके साथ साथ अलबरूनी भी भारत आया था। अलबरूनी प्रथम मुस्लिम लेखक था जिन्होंने भारतीय संस्कृति के बारे में कुछ लिखा था। और अलबरूनी की प्रसिद्ध पुस्तक कौन सी थी? तहकीकात हिंद। अब ये आया था मोहम्मद गजनवी के शासनकाल में। मोहम्मद गजनवी ने कुल सत्रह बार भारत पे आक्रमण किया था। सबसे पहला आक्रमण किया था कब? एक हज़ार एक ईस्वी में। इसका सबसे प्रसिद्ध आक्रमण हुआ था एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में, जब इन्होंने सोमनाथ मंदिर, जो कि सौराष्ट्र गुजरात में है, में आक्रमण किया था, सोमनाथ मंदिर को लूटा था। अलबरूनी, फिरदौसी, उल्बी और फरूखी मोहम्मद गजनवी के दरबार में रहते थे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, समाचार पत्र यंग इंडिया को किसके द्वारा शुरू किया गया? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी यानी महात्मा गांधी। महात्मा गांधी द्वारा समाचार पत्र यंग इंडिया को शुरू किया गया था। ये एक वीकली समाचार पत्र था जिसे 1919 को शुरू किया गया था। अब महात्मा गांधी के प्रकाशन की बात आई है तो यंग इंडिया, नवजीवन, हिंदुस्तान टाइम्स और द बॉम्बे क्रॉनिकल, ये सारे इंपॉर्टेंट प्रकाशन है जो कि महात्मा गांधी के द्वारा किए गए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर कि हिंदी के प्रथम कवि कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो करेक्ट आंसर है हिंदी के प्रथम कवि सरहपा को माना जाता है। सिद्ध सरहपा आठवीं शताब्दी के दौरान हिंदी के प्रथम कवि माने जाते हैं। राहुल सांकृत्यायन ने भी अपनी हिंदी में प्रथम कवि जैन साहित्यकार की रचयिता सरहपा को ही माना है। बढ़ते हैं अगले मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न की ओर कि हाल ही में आरोग्य सेतु ऐप के ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी यानी अजय देवगन। हाल ही में आरोग्य सेतु ऐप जो कि बहुत चर्चे में रहा है कि ब्रांड एम्बेसडर बने हैं कौन? अजय देवगन। हाल ही में आरोग्य सेतु ऐप कोरोना वायरस से पूरा विश्व लड़ रहा है, तो इससे बचाव के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आरोग्य सेतु ऐप लॉन्च किया और इसके ब्रांड एम्बेसडर के रूप में अजय देवगन को चुना गया। चलिए बात करते हैं आरोग्य सेतु ऐप के बारे में। ये ऐप कोरोना वायरस संक्रमण की निगरानी के लिए विकसित किया गया है। आरोग्य सेतु ऐप सबसे कम समय में 10 करोड़ से ज़्यादा लोग इसे डाउनलोड कर चुके हैं। ये एंड्रॉयड और आईफोन दोनों में उपलब्ध है। इसे कुल 11 भाषाओं में उपलब्ध कराया गया है। थोड़ी सी डिटेल में बात करते हैं। अजय देवगन को इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। आरोग्य सेतु ऐप मात्र 13 दिन में 50 मिलियन डाउनलोड करके वर्ल्ड फास्टेस्ट ऐप का इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है।
इसे नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर द्वारा लॉन्च किया गया है इस एप्लीकेशन यानी ऐप को, किसे? आरोग्य सेतु ऐप। इसके अलावा कोरोना वायरस के दौरान कई सारे एप्लीकेशंस लॉन्च किए गए हैं अलग-अलग स्टेट्स के द्वारा या तो गवर्नमेंट के द्वारा, सारे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो तो बना ही दिया है आप लोगों के लिए जिसमें सारे प्रश्नों का कलेक्शन कर दिया है, जितने भी APPS हैं, जितने भी योजनाएं हैं, आप चाहे तो देख सकते हैं, वीडियो में लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब ऑप्शन में कुछ नाम और है, फटाफट डिस्कस कर लेते हैं। अमिताभ बच्चन, ये दरवाजा बंद कैंपेन के ब्रांड एम्बेसडर है। इसके अलावा जीएसटी के ब्रांड एम्बेसडर हैं और सारे बहुत सारे के ब्रांड एम्बेसडर हैं। आमिर खान, आमिर खान को रिसेंटली किसका? फोन पे का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। सलमान खान, इनको रिसेंटली भारत पे का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। चलिए फटाफट मुझे बताइए कि निम्नलिखित में से प्यूमा का ब्रांड एम्बेसडर हाल ही में किसे बनाया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो करेक्ट आंसर है करीना कपूर। करीना कपूर को हाल ही में प्यूमा का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। तो दोस्तों क्या आपको पता है कि हाल ही में रिबॉक का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? तो कैटरीना कैफ को रिबॉक का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। और भी बहुत सारे ब्रांड एम्बेसडर की नियुक्तियां हुई है 2020 में, जो कि most important exam point of view से, इसके लिए भी मैंने अलग से वीडियो बना दिया है, आप चाहे तो इसे भी देख सकते हैं। सारे का कलेक्शन आपको एक साथ मिल जाएगा। अब आपके लिए आज का quiz का प्रश्न है, आप मुझे बताएंगे कि मौर्य वंश के अंतिम शासक कौन थे, यानी last ruler of Maurya dynasty कौन था? पुष्यमित्र, ब्रह्म, बृहद्रथ, कुषाण या धनानंद। आपको इसका उत्तर कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके बताना है। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सपोर्ट करना मत भूलिए। तो दोस्तों जल्द ही लौटेंगे नई वीडियो नई नॉलेज के साथ, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thanks for watching my video. जय हिंद, जय भारत दोस्तों।